नमस्कार, Astro Tak में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। सावन के महीने में भगवान शिव को क्या भोग अर्पित करने से भगवान शिव बहुत प्रसन्न होते हैं और मनोकामनाओं को पूर्ण करते हैं, गरीबी को दूर करते हैं, सारे कष्टों को हर लेते हैं। तो देखिए, भगवान शिव को जो प्रिय भोग है वो आपको बताने जा रहे हैं। फलों में भगवान शिव को सबसे अधिक प्रिय है बेर का फल। तो बेर का फल अगर आपको मिल जाए तो बेर भगवान शिव को अर्पित करिएगा, भोलेनाथ बहुत प्रसन्न होते हैं। अगर बेर फल संभव ना हो, नहीं मिल पा रहा है, तो एक ऐसी चीज़ है जो भगवान शिव को बहुत प्रिय है, वो अगर आप अर्पित करेंगे तो भगवान भोलेनाथ अवश्य प्रसन्न होंगे। वो है दूध से बनी हुई मिठाई। दूध से बनी हुई मिठाई भी भगवान शिव को अर्पित करें, खासकर गाय के दूध से बनी हुई मिठाई मिल जाए तो वो भोलेनाथ को बहुत प्रिय है। और तीसरी चीज़ जो भगवान शिव को बहुत प्रिय है, अर्पित करना चाहिए सावन के महीने में जब भी आप पूजन करें, वो है भांग। <coughs> तो भांग भी भगवान शिव को बहुत प्रिय है, तो इसीलिए भांग भी आप भगवान शिव को अर्पित कर सकते हैं। और अगर संभव हो तो ये तीनों चीज़ें अर्पित कर सकते हैं, बेर फल, सफ़ेद रंग की बर्फ़ी दूध से बनी हुई, और जो है भांग। ये अर्पित करिए भगवान शिव को प्रसाद के रूप में, तो भोलेनाथ अवश्य प्रसन्न होंगे और आपकी मनोकामनाओं को पूर्ण करेंगे, जीवन के कष्टों को दूर करेंगे। तो जितना जिसकी सामर्थ्य हो उस हिसाब से आप जो है सामग्री भोग लेकर के सावन के महीने में भगवान शिव को अर्पित करें। और किस दिन करना चाहिए? सावन के जो सोमवार हैं उन सोमवार के दिनों में अवश्य अर्पित करना चाहिए। कम से कम एक सोमवार तो अवश्य आप किसी शिव मंदिर में जाइए और भगवान शिव को जो प्रिय भोग है वो अर्पित करिए। भोलेनाथ की आरती करिए घी का दीपक जलाकर, और जो भी आपकी मनोकामना है भगवान शिव के चरणों में निवेदन करिए। भगवान शिव बहुत जल्दी प्रसन्न होने वाले देवता हैं, आपका प्रसाद ग्रहण करेंगे, भोग ग्रहण करेंगे और आपकी मनोकामनाओं को पूर्ण करेंगे। तो सावन के महीने में शिव का पूजन हमारे जीवन के दुखों को दूर करेगा, गरीबी को दूर भगाएगा। इसलिए भगवान शिव का पूजन सावन के महीने में जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके हम सबको करना चाहिए। और भगवान शिव को जल से अभिषेक करिए और जो भोग प्रसाद आपको बताया वो भोग प्रसाद अर्पित करिए। भोलेनाथ की कृपा से आपकी मनोकामना पूर्ण होगी और जीवन में जो भी कष्ट हैं वो सब दूर होंगे। सभी ग्रह भगवान शिव की शरण में रहते हैं तो ग्रहों से संबंधित जो बाधाएं हैं वो भी भगवान शिव का पूजन करने से दूर हो जाती हैं। सभी के सभी ग्रह, नौ के नौ ग्रह भगवान शिव की शरण में रहते हैं। तो इसलिए भगवान शिव का पूजन करने से सभी ग्रह आपको अच्छे शुभ फल प्रदान करेंगे और आपके कष्टों को दूर करेंगे और मनोकामनाओं को पूर्ण करेंगे। तो astro tak पर सावन से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त करने के लिए देखते रहिए। आपको बहुत सारी जानकारियां ऐसी मिलेंगी जो आपके जीवन में बहुत काम आएंगी। तो अभी वक्त हो चला है विदा लेने का, जल्दी आपसे मुलाकात होगी। नमस्कार।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।